जो है सलाद रायता के रूप में सबसे अधिक इस्तेमाल होने वाली सब्जी है, जो कि हमारे शरीर को कई तरह के न्यूट्रिएंट्स और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर कर देता है। खीरा पानी के साथ साथ fibre, calcium, magnesium, phosphorus, potassium जैसे कई पोषक तत्वों से भरपूर होता है। इसके अलावा इसमें vitamin B, vitamin A, vitamin K इत्यादि पाया जाता है, जिससे शरीर को कई प्रकार के लाभ होते हैं। दोस्तों, एंटीऑक्सीडेंट जो है वो शरीर को फ्री रेडिकल्स से होने वाली समस्याओं से बचाने में हेल्प करता है। आज की वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट बातें हम करेंगे खीरा के बारे में। हमें खीरा कब खाना चाहिए, खीरा को खाली पेट करने से क्या होता है, खीरा खाने के बाद क्या नहीं खाना चाहिए, क्या रोज़ खीरा खाना अच्छा होता है, खीरा खाने से कौन-कौन से फ़ायदे होते हैं इत्यादि, इन सभी टॉपिक्स पे आज हम बात करेंगे। इसलिए वीडियो को एंड तक बिना स्किप किए हुए ज़रूर देखिएगा। लेकिन सबसे पहले हम बात करने वाले हैं खीरा से होने वाले फ़ायदों के बारे में। तो सबसे पहला है, खीरे की सबसे बड़ी खासियत दोस्तों ये होती है कि ये पानी इसमें भरपूर मात्रा में हो जाता है। इसलिए यदि प्यास भी बुझाना हो या शरीर में पानी की कमी हो रही हो तो खीरा खाने से वो कमी पूरी हो जाती है। खीरा खाने के बाद शरीर को पर्याप्त मात्रा में पानी मिल जाता है। ये खीरा की सबसे बड़ी खासियत है। उसके बाद नेक्स्ट है, धूप से जब त्वचा जो हमारा है वो जलने लगता है और चेहरे ख़राब होने लगते हैं तो चेहरे पर टैनिंग अगर हो गई है तो खीरा इसे हटाने के लिए सबसे बेहतरीन उपाय है। टैनिंग हटाने के लिए आपको क्या करना है कि आधे कप खीरे का रस निकाल लें, थोड़ा सा हल्दी उसमें मिला दें, कुछ एक दो बूंद नींबू का रस मिला दें। उसके बाद इसे चेहरे गर्दन पे 15 से 20 मिनट तक हल्का हल्का मसाज टाइप का करके उसको छोड़ दीजिए। उसके बाद साफ पानी से उसको धो लीजिए, आपका चेहरा जो है काफ़ी चमकता हुआ दिखाई देगा। दोस्तों, खीरा जो है इसमें फाइबर की मात्रा पाई जाती है, जो कि हम, हम जो भी खाना खाते हैं उसको पचाने में काफ़ी ये मददगार होता है। यदि आप कॉन्स्टिपेशन से परेशान हैं तो रोज़ाना आपको खीरा खाना चाहिए। ये आपके कब्ज जैसी समस्या में काफ़ी लाभदायक है। इसके अलावा खीरा जो है वज़न भी कम करता है। जो लोग अगर वेट घटाना चाहते हैं उन्हें इसको सलाद के रूप में सेवन करना चाहिए। इससे जल्दी पेट भी भर जाता है। खीरा में एक्चुअली वाटर जो है वो बहुत ज़्यादा होती है और ये कैलोरी की मात्रा जो है उसमें कम होती है, इसलिए वज़न घटाने में काफ़ी लाभदायक है। इसके बाद साफ़ सुथरी चिकनी चमकदार त्वचा यदि चाहिए तो खीरे को अवश्य इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि इसमें पोटेशियम होता है, मैग्नीशियम होता है, सिलिकॉन होता है, जो हमारे स्किन के लिए काफ़ी ज़रूरी मिनरल्स ये होते हैं। दोस्तों, खीरा जो है इसमें बहुत ही बेहतरीन गुण पाए जाते हैं, जो कि हमारी आँखों के लिए बहुत अच्छा होता है। ये आँखों को शीतलता प्रदान करता है। इसको आइस क्यूब की मदद से अगर हम लगाते हैं तो आँखों पे जो थकान होती है वो मिट जाती है। इसके अलावा थोड़ा सा ब्लैक जो शेड दिखाई देता है आँखों के नीचे नीचे, उसमें भी ये काफ़ी राहत देता है।
ये शरीर की आंतरिक अंगों, इंटरनल पार्ट्स के अलावा स्किन की सफाई को आसानी से करता है। इसके अलावा धूप से झुलसी हुई त्वचा को ये राहत देता है तथा जलन और टैनिंग भी कम करता है। दोस्तों, खीरे में विटामिन के पाया जाता है। विटामिन के जो है ब्लड क्लॉटिंग में मदद करता है। ये हड्डियों के लिए काफ़ी अच्छा होता है। विटामिन के जो है बॉडी को कैल्शियम ऑब्जॉर्प्शन में काफ़ी मदद करता है। अब बात करते हैं खीरा को खाली पेट खाने से क्या होता है। दोस्तों, खीरे को यदि खाली पेट हम खाते हैं तो शरीर हाइड्रेशन बनी रहती है। इसमें इतना पानी पाया जाता है कि स्किन में ये ग्लो ला सकता है। खीरे में फाइबर की अच्छी मात्रा होती है जो कि मेटाबॉलिज्म सिस्टम को बूस्ट करता है और वॉवेल मूवमेंट को सही करता है। इस तरह से खीरा कई समस्याओं में आपको मदद साबित करता है। इसलिए खीरा को खाली पेट खाने से ये सारे फ़ायदे होते हैं, आपका वेट लॉस में ये काफ़ी मदद करता है। अब बात करते हैं खीरा खाने के बाद क्या नहीं खाना चाहिए। दोस्तों, खीरा खाने के तुरंत बाद लस्सी कभी नहीं पिएं। साथ ही खीरा खाने के बाद दूध भी पीने से बचना चाहिए, क्योंकि खीरे की जो तासीर है वो ठंडी होती है और यदि गर्म दूध हम पी लेते हैं तो हमको शीत गर्म की बीमारी हो जाती है, जिससे खांसी, बुखार, अन्य कई परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। नेक्स्ट जो है, क्या रोज़ खीरा खाना अच्छा है? दोस्तों, खीरा जो है मैग्नीशियम, पोटेशियम, विटामिन के इसमें होते हैं। ये पोषक तत्व जो है हृदय की समुचित कार्य को महत्वपूर्ण होता है। मैग्नीशियम और पोटेशियम लेने से हमारा जो बीपी है वो कम हो सकता है। खीरे के नियमित सेवन से ख़राब कोलेस्ट्रॉल, जो बैड कोलेस्ट्रॉल है, और शुगर के स्तर काफ़ी कम किए जा सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट है कि खीरा को कब खाना चाहिए। दोस्तों, खीरा को एक्चुअली सुबह में या दोपहर में हमको ज़्यादा मात्रा में इसका इस्तेमाल कर लेना चाहिए। रात को खीरा खाने के से हमको बचना चाहिए। तो दोस्तों, ये था कुछ इन्फॉर्मेशन खीरा खाने के फ़ायदों के बारे में। आई होप आपको वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।